Hello everyone, welcome to botany student. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे factor affecting the mushroom bed preparation. सबसे पहला जो हमारे पास फैक्टर आता है जो mushroom bed prepration को इफेक्ट करता है वो है growing room should have pucca floors and with the provision for cross ventilation and good lightning arrangement for watering, inspection and other connected operations. हमारा जो रूम होना चाहिए वो उसका पक्का फ्लोर्स होनी चाहिए, ठीक है, और उसमें प्रॉपर स्पेस होना चाहिए ताकि हम उसकी वेंटिलेशन अच्छे से कर सकें। इस तरह का अरेंजमेंट होना चाहिए कि हम उसको ईजिली वाटरिंग दे सकें, ठीक है, उसमें इंस्पेक्शंस कर सकें। Growing room should be white wash with lime and copper sulphate before use. हमें उसको जो वाइट वॉश करना है लाइम या कॉपर सल्फेट के साथ। Keep the mushroom house as well as its surrounding clean for as far as possible. उसको रूम को तो क्लीन करना है, ठीक है, हाउस को तो क्लीन करना है, उसके साथ साथ उसके सराउंडिंग को भी हमें जो एज पॉसिबल एज क्लीन करना है। Composting should be done on pucca house. Composting करेंगे तो पक्का हाउस पे करेंगे। Lumps of compost if any form during composting may be broken. Lumps नहीं बनने चाहिए क्योंकि वो ग्रो नहीं होने देंगे mushroom माइसीलियम को। Final grade compost should be checked for ammonia and adequate of water in it. It should be free from ammonia and contain 68 to 72% moisture. जो ग्रेड्स हैं उन्हें हमें चेक करना है, उसमें वाटर सप्लाई चेक करनी है, उसका मॉइस्चर हमें चेक करते रहना है। Healthy contaminate free and fresh spawn should be use. हमें जो स्पॉन यूज़ करेंगे क्योंकि स्पॉन ही यानी कि mushroom के जो सीड्स हैं वही अच्छे नहीं होंगे तो हमारी क्रॉप हमें कहाँ से अच्छी मिलेगी। तो healthy contaminated फ्री और fresh spawn को यूज़ करना है। Casing soil should have good water holding and gaseous exchange capacity. Wash hand with the disinfectant before casing. As a precautionary measure, spray the case bed with Diathene Z78. किसका स्प्रे करना है? Diathene Z78. Pickling should be, जब हम पिक करेंगे उसको, picking should be done by gently twisting the mushroom with hand. Do not harvest mushroom with a knife. Knife के साथ नहीं यूज करना, उसको ईजिली जो पिक कर लेना है। Dispose of the spent compost as far away from the mushroom house as possible. जितनी जल्दी हो सके जो स्पेंट compost यानी कि जो हार्वेस्टिंग के बाद सबस्ट्रेट बचा है उसको 2 किलोमीटर दूर जाके किसी एरिया में डिस्पोज करना चाहिए। Avoid use of unknown chemicals in various operation for mushroom growing. Jin chemicals का हमें नॉलेज नहीं है, ज़्यादातर हमें जो चीज़ें हैं, कोई भी वेजिटेबल होगी या mushroom, तो हमें उसको जो है कोशिश करनी चाहिए कि वो केमिकल फ्री हो, एक healthy और नेचुरल चीज़ों से उसको ग्रो कर सकें, ठीक है। और अगर हमें करना भी है कोई केमिकल तो हमें सलाह लेके ही यूज़ करना चाहिए, अननाउन केमिकल को यूज़ नहीं करना चाहिए, उससे हमारी क्रॉप डिस्ट्रॉय हो सकती है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने देखा factor affecting the mushroom bed preparation. इसी के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। I hope आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.